लेबर से एक्सिविशन कराऊ या मशीन से लेबर का कौस जादा होगा या मशीन का बहुत ज्यादा कन्फूशन है तो आई आज इस कन्फूशन को दूर करते सब्सक्राइब करिए सिविल गूरू जी चैनल को लेटेस्ट विडियो सबसे पहले देखने के लिए तो आईए सबसे पहले बात करते हैं एक्सकेविशन बाइ लेबर कहीं भी एक्सकेविशन का काम परफॉर्म कर सकते हैं लेकिन जो लेबर's manpower's का use हमें करना चाहिए जो की जहां पे हमारा plot घिरा हुआ है बाकी building से मिल्स जहां पे machine use नहीं किया जा सकता वहां पे आप लेबर's manpower का use ज़ादा बहतर ढंक से कर सकते हैं अब आईए समझते हैं लेबर's की efficiency क्या होती है efficiency mainly depend करती है type of soil पे अगर hard soil है तो ज़ादा time ज़ादा power की ज़रुत होती है अगर soft soil है तो कम time में excavate किया जा सकता है मतलब 125 cubic feet का pit करना है तो दो workers मिलके असानी से कुछ hours में excavate perform कर सकते हैं अगर soil hard है तो पहले x से loose करना होगा फिर excavate करना होगा तो इस situation में ज़ादा time लगेगा अगर soil में roots यानी जड़े है या rocks यानी चटाने हैं तो ज़ादा time लगेगा सो conclusion ये निकलता है कि manpower का use ordinary soil के excavation के लिए किया जाना है तो बहुत बैतर होगा अगर labor का rate के बारे में बात करें तो ये vary करता है 300 रुपे से 400 रुपे पर डे तक तो दो labor required है एक दिन में 125 cubic feet का excavation करने के लिए जिसमें एक labor डिक करने के लिए काम आएगा और एक labor materials को dispose करेगा अब बात करते है machine for the excavation टू टाइप की machines generally use किया जाता है एक तो आपने सुना ही होगा JCB और एक है chain mount तो सबसे पहले बात करते है JCB JCB machine excavation के charges तीन अलग-अलग तरीके से लिए जा सकते डे वाइस मतलब जो भी काम एक दिन में पूरा किया जाए उस हिसाब से और second है early charges मतलब जितना आज काम करेंगे उतना charges और third है unit wise मतलब per unit जो भी diesel, petrol, fuel, quantity consume होगा उसके हिसाब से तीनो ही condition ठीक है अपने-अपने situations में अब question उठता है कि JCB कितना excavate कर सकता है एक घंटे में तो आप सभी को बताना चाहूंगा कि the excavation capacity of JCB ranges from 700 qubit feet to 1200 qubit feet per hour ये भी depend करता है type of soil और bucket capacity पे अगर rate की बात किया जाये तो अगर बड़ा project है काम जादा है तो JCB का charge 700 to 800 rupees per hour होगा और अगर 3 to 4 hours का काम है अप्रोक्स तो cost होगा 100 to 1200 rupees per hour लेकिन अगर site एक far distance में है तो extra transportation cost add किया जाता है next अगला machine excavation के लिए जो है chain mount chain mount का use करना बहुत ही असान है और JCB से जादा capacity का होता है so it can dig faster than JCB और chain mount का हम undulated sites में भी बहता धंका यूज कर सकते है अब जानते है chain mount एक घंटे में कितना excavate कर सकता है तो 50 to 70 cubic meter per hour depend upon the driver की whether it is experience or not almost 10 to 15 pit हम excavate कर सकते है जैसे कि 5 by 5 by 5 मतलब 125 cubic feet dimension का और इसी के साथ बताना चाहूँगा soil को transport करने के लिए जो vehicle की capacity होती है वो कितनी है जैसे कि tractor 2 wheels carry करता है 100 cubic feet को tipper 6 wheel वाला carry करता है 300 cubic feet को highway carry करता है जो 10 wheel वाला है वो carry करता है 500 to 600 cubic feet को तो ingenious अब आपको एक idea जरूर हो गया होगा कि labor से काम करवाना है तो कहां पे करवाना है excavation के लिए और अगर machine use करनी है तो कहां पे करना है और इसी के साथ civil guru जी एक बार फिर से आप सभी students के लिए लाया है big news career success training program CSTP जो की central government authorized training की तहत आप सभी को एक SE training provide करेगा जिससे career में success पाना होगा बहुत आसान CSTP में आपको सिखाया जाएगा 12th month का construction operating process course जिसमें 1st month आप सिखेंगे estimation प्लस 99 strategies 2nd month में आप सिखेंगे BBS प्लस powerful strategies 3rd month AutoCAD प्लस वास्तू 4 month Revit प्लस Google SketchUp 5th month 3ds Max, Lumion and Enscape 6 month quantity survey rate analysis and survey 7th month highway plus MX road 8th month quality assurance, quality checker 9th month government and private billing 10th month contract and tendering 11th month stat pro plus e-taps 12th month Microsoft projects plus Primavera plus job directive इतना सब कुछ बहुत ही असान installments के साथ मात्र 1487 रुपे पर मन्द जी हां बिलकुल मात्र 1487 रुपीस पर मन्द की दर से और वो भी पूरे-पूरे 2 साल की validity के साथ और अगर आप हर मन्द इमानदारी से पढ़के assignment submit करते हो तो rewards के रूप में आपको cash back दिया जाएगा 487 रुपीस का वो भी पर मन्द हर एक assignment submission के बाद ये cash back आपको दिया जाएगा लेकिन सिर्फ पहले 1487 इंजीनियस के लिए ही offer available है और इसी के साथ आप सभी को दिया जाएगा सभी courses के individual certificates इसलिए देर मत करिए अभी phone उठाए बिलकुल अभी phone उठाए और call करें लेकिन इस बार call करना है 08069161234 पर ध्यान रखें सिर्फ आपके लिए ये number allot किया गया है इसलिए इसी number पर call करें वो भी अभी call करें number description में दिया गया है call now मिलते अपने next वीडियो में तब तक के लिए जै हिन जै भारत करेंगो